आज सैटरडे है और ये डे बहुत अच्छा होता है नेगेटिविटी के एलिमिनेशन का, ओके। इसीलिए मैं आज आपके सामने ये वीडियो लेके आई हूँ, क्योंकि हम अपनी विशेस को मैनिफेस्ट करने में लगे हुए हैं, टेक्निक्स कर रहे हैं, रिचुअल्स कर रहे हैं, मंत्र कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन नेगेटिविटी उस जगह में भी है जहाँ हम रहते हैं। नेगेटिविटी हमारे अंदर भी है। नेगेटिविटी एक्चुअल में जो हमारा घर है उसकी पूरी फ़िज़ा में कभी-कभी होता है और जिसकी वजह से Life में ब्लॉकेजेस आते हैं, रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा हो जाता है। इसको समय-समय पे Eliminate करना बहुत ज़रूरी होता है। आपने देखा होगा कि पहले अगर हम थोड़ा पुराने ज़माने में चले जाएं, आज भी है लेकिन फिर भी पहले ज़्यादा होता था कि हर थोड़े-थोड़े महीनों के बाद ना हम कोई कथा करवाते थे घर में, हवन होता था, पूजा, और ये जो हवन की अग्नि जलती है, जब इसमें कपूर है और पूरी आहुतियाँ पड़ती हैं तो उसका जो धुआं होता है उसमें अलग ही एक हीलिंग इफ़ेक्ट है, एक Negative energy को Eliminate करने की शक्ति है। तो ये सब चीज़ें जब पहले होती थी टाइम टाइम पे, जैसे कि महीने में जब पूर्णिमा आता है तब लोग करवा लेते थे। अभी आज के डेट में इतना बिजी शेड्यूल हो गया है कि Possible नहीं हो पाता पूजा पाठ या इतने अच्छे से हम हवन करवाएं, कथा करवाएं। बड़े कोई साल में कोई ऑस्पिशियस डे आ गया तो करवा लिया लोगों ने, नहीं तो नहीं, तो घर ऐसे ही पड़े हुए हैं। ठीक है, आप लोग एक हैबिट में डालिए, हर सैटरडे को एक नियम बनाओ, सैटरडे को शाम को, जैसे कि अभी शाम रात होने वाली है तो आप लोग इस टाइम पे अपने घर के बाहर एक दिए में कपूर डालें, कपूर को जलाएं और जलते हुए कपूर में आप कम से कम तीन लौंग डालें। तीन तीन लौंग आपको आराम से अपने किचन में मिलेगा। तीन आप लौंग के पीसेस उसमें डालें, साथ में अगर इलायची है तो दो इलायची आप उसमें ज़रूर डालें और इसको जलने दें घर के बाहर। ठीक है, जब ये अच्छे से जल जाए तब इसका जो धुआं निकलेगा उस धुएं को आप अपने घर में लाके थोड़ा सा घुमा दें, negativity Eliminate होने के इंटेंशन से मन में कि जितनी भी Negative एनर्जीज हैं वो मेरे घर से Eliminate हो रही है। ठीक है, बाद में इस दिए को ले जाके बाहर ही रख देंगे आप, बाहर ही ये जलता जलता शांत हो जाएगा। ठीक है, आपको घर के अंदर सिर्फ धुआं दिखाना है। आप थोड़ा वेट करिए, जलने दीजिए कपूर को, अच्छे से जलने दीजिए, लौंग को जलने दीजिए, थोड़ी देर में ही वो जल जाएगा और धुआं निकलेगा, तो उसी धुएं को आप दिखा दो घर में और वापस ले जाके बाहर रख दो। सुबह आप इसको फेंक दो, सबको मिट्टी में डाल दो कहीं पे और दिया आप अंदर ले आओ। पीरियड्स में कर सकते हो क्या आप इसको? पीरियड्स में आ, नहीं कर सकते हो, कोई और आपके बिहाफ पे कर ले। ठीक है, अगर ऐसा है कि घर में कोई नहीं है तो ठीक है, आप हाथ पाँव मुंह धो करके कर लीजिए। ठीक है, because ये Negativity elimination का ही काम है, आप किसी डिवाइन एनर्जीज के लिए नहीं जला रहे हो। सो it's basically कि आप नेगेटिविटी को Eliminate कर रहे हो। और ये ना, ये जो कपूर में हम लौंग और इलायची जलाते हैं, इसका साइंटिफिक रीज़न भी है कि कैसे ये वायरस एंड बैक्टीरियाज पे भी काम करता है। तो जो बड़े साइंटिफिकली चलते हैं कि लॉजिक होना चाहिए हर चीज़ के पीछे ना, तो वो इस चीज़ को वहाँ पे कंसिडर कर सकते हैं। बट अभी फ़िलहाल यस, आप लोग ये काम करोगे आज रात डेफिनेटली अपने घर को एकदम नेगेटिविटी से फ्री करोगे, ठीक है। और ये बार बार हमें करना होता है, it's not one time activity कि आज कर लिया और फिर छोड़ दिया कई दिनों तक, क्योंकि हमारे घर में हर तरह की हवा आ रही है, जा रही है, बहुत सारे लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं, किसके साथ कैसी एनर्जीज आती हैं हमें नहीं पता होता, ठीक है। तो हमें हमेशा अपने घर को प्योरीफाई करते रहना चाहिए, जैसे कि हम अपने बॉडी को रोज़ मॉर्निंग में नहाते हैं, प्योरीफाई करते हैं, वैसे ही, ठीक है ना। बहुत हेल्पफुल होगा ये। जैसे कि हम जब देखते हैं ना हमारे घर में बहुत सारे लोग बहुत बार से बीमार पड़े जा रहे हैं, पड़े जा रहे हैं, ठीक ही नहीं हो रहे हैं, ओके, बहुत दवाइयाँ चल रही हैं सबकी, हॉस्पिटल्स के चक्कर लग रहे हैं, तो वो लोग तो प्लीज़ अपने घर में एक नियम बना लो। आ, वो उन लोगों को तो बल्कि डेली करना चाहिए, हर डे आप रात में ये काम ज़रूर करें, ओके। बाकी यस, विशेज़ में भी इससे बहुत हेल्प मिलती है। सेकंड थिंग, एक चीज़ बता देती हूँ मैं आपको, आ, जैसे रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है विशेज़ में, विशेज़ मैनिफेस्ट नहीं होती हैं, तब उनके लिए बता रही हूँ, एक प्लेन पेपर लें, छोटा सा पेपर, उस पर आप आगे सबसे पहले लिखोगे 369, ओके, फ्रंट पे 369 लिखोगे, पीछे जो है पीछे वाले पेपर पे आप एक स्विच वर्ड लिखोगे और वो होगा रिलीज रेजिस्टेंस 369, ठीक है, release R E L E A S E, release resistance 369, ठीक है। ये लिख करके आप अपने पिलो के नीचे रख के सोएंगे, ठीक है। इसको अपने पिलो के नीचे आप रहने दीजिए, अगर आपको लगता है पिलो बार बार चेंज होता है तो आप इसको मैट्रेस के नीचे डाल सकते हैं, ठीक है, पर इसे रहने दीजिए वहाँ पे जब तक कि आपको लगे कि हाँ अभी थोड़ा सा चीज़ें स्मूथ हो गई हैं, थोड़ा सब कुछ ठीक होने लग गया, तब तक। बाद में आप इसको डिस्पोज कर सकते हो। बाय चांस ये फट गया या खो गया कहीं पे तो आप दोबारा लिख करके इसको रख लो, इसमें कोई ऐसा नहीं है कि क्या हम दोबारा नहीं कर सकते, बहुत ईजी है, आप इजी गोइंग रहिएगा इसके साथ। रेजिस्टेंस क्लियर करना है, रेजिस्टेंस को स्मूथ करना है, इसलिए टेक्निक्स में ही रेजिस्टेंस मत डाल दिया करो कि अभी तो ये खो गया, अब पता नहीं क्या होने वाला है। कुछ नहीं होने वाला, दोबारा पेपर लें, उस पर लिखें एंड वापस से रख दो। इसको चैंट करो मन में, release resistance 369, release resistance 369। इसको जितना हो सके चैंट करो, जब लगे कि कोई चीज़ काम नहीं कर रही है तब, ठीक है। तो आज सिर्फ इसी तरह की बातें इस वीडियो में आपको मिलेंगी कि हम Negative energy को कैसे Eliminate करें, रेजिस्टेंस को कैसे ख़त्म करें, ब्लॉकेजेस को कैसे रिमूव करें, ठीक है। अब इसके बाद एक और चीज़ मैं आप लोगों को बता रही हूँ, मनी मैटर्स में ना बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। अच्छा, स्टडीज़ के लिए भी ए, किसी ने मुझे कमेंट में लिखा था कि आप स्टडी से रिलेटेड बताइएगा, तो मैं स्टूडेंट्स के लिए बता रही हूँ। स्टूडेंट वो सिंपल सा चाम, चांट करेंगे इस येलो सफ़ायर को देखते हुए। आप एक्चुअल में ना पेपर पे लिखोगे सर्कल के अंदर येलो सफ़ायर, येलो कलर के पेन से लिख दो, रेड कलर के पेन से, प्लेन वाइट पेपर लो, रेड कलर का सर्कल बनाओ या येलो कलर का सर्कल बनाओ, उसके अंदर कैपिटल लेटर में येलो सफ़ायर लिखो। इसको लिख करके आप कहीं पे स्टिक कर सकते हो बेशक से, अपने वॉल पे या फिर अपने बैग में रख सकते हो, वो आप देखो, अपने बुक्स पे लिख सकते हो, स्टूडेंट्स के लिए बता रही हूँ मैं। और स्टूडेंट्स चैंट क्या करेंगे, वो चैंट करेंगे जीनियस विक्ट्री चार्म, ठीक है। सो जीनियस, विक्ट्री, चार्म, ये होगा स्टूडेंट्स के लिए चैंटिंग। जो जॉब सीकर्स हैं वो भी सेम करेंगे, प्लेन पेपर पे सर्कल बनाएंगे, सर्कल के अंदर येलो सफायर लिखेंगे, बट इसको देखते हुए चैंट कुछ और रहेगा। सो, थोड़ा सा ट्विस्ट है यहाँ पे कि सेम नंबर को ही चैंट, सेम जो लिखा हुआ वर्ड है उसको चैंट नहीं करना है, आपको येलो सफायर नहीं बोलना है, बट येलो सफायर को देखते हुए आपको ये दोनों स्विच वर्ड्स अलग अलग बोलने हैं। ओके, सो ये काफ़ी अच्छा होने वाला है, आप इन दोनों को चैंट कर सकते हैं। जिनके पास क्रिस्टल्स हैं, बहुत सारे क्रिस्टल्स ले रहे हैं लोग एंड, uh, अच्छा, अच्छी बात है, क्रिस्टल्स काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। उनसे कहना चाहती हूँ जॉब सीकर्स के लिए आप अपने क्रिस्टल को यहाँ पे थर्ड आई चक्रा पे रात में रखें, अपनी विशेस को विजुअलाइज करें। जो भी, जो भी क्रिस्टल आपके पास है उस क्रिस्टल को यहाँ पे रखें अपने फॉरहेड के पास, थर्ड आई पे यहाँ पे, और उसके बाद फिर अपनी विश को आप विजुअलाइज करें। जॉब के लिए है तो आप सिंपल सा देख सकते हैं किसी अच्छी मल्टीनेशनल कंपनी में या गवर्नमेंट जॉब है, जो भी है, जो भी पोजीशन आपको चाहिए वहाँ पे आप अच्छे से बैठे हुए अपना काम कर रहे हैं। तो ये आपकी सटीक विजुअलाइजेशन होगी फुल फोकस के साथ, और वो जो आपका क्रिस्टल है वो आपके फॉरहेड पे रहेगा। जब आपकी विजुअलाइजेशन कंप्लीट हो गई है तब आप अपना क्रिस्टल उठा के वापस पहन लेंगे। ठीक है, I hope this is very clear. और जिनको हेल्थ रिलेटेड इश्यूज हैं वो अपने सेम यहीं पे थर्ड आई पे रखेंगे अपने चीज़ों को और अपने हेल्थ को ठीक होते हुए विजुअलाइज करेंगे। जो अपने रिलेशनशिप पे वर्क कर रहे हैं वो अपने क्रिस्टल को अपने हार्ट पे रखेंगे। अगर हाथ में ब्रेसलेट पहना है, ब्रेसलेट निकालिए, अपने हार्ट चक्र के पास रखिए और फिर अपने रिलेशनशिप को बहुत अच्छा होते हुए, स्ट्रेंथन होते हुए और एक बड़ा हैपनिंग सा relationship, loving, caring, deep, loyal, faithful person है आपका, इस तरह का कुछ रिलेशनशिप आप विजुअलाइज करेंगे। विजुअलाइजेशन की पावर बहुत बहुत इफ़ेक्टिव होती है एंड दिस इज़ रियली, मतलब इसको ना विजुअलाइजेशन को हम बड़ा हल्का सा लेते हैं क्योंकि आंखें बंद करके कुछ सोचना ही तो है क्या वर्क करेगा, बट ये जितना ईजी लगता है उतना ही ज़्यादा पावरफुल है और उतना ही डिफ़िकल्ट भी है, बड़ी मुश्किल होती है विजुअलाइज करने में कभी कभी। ठीक है, तो आप प्लीज़ विजुअलाइज कीजिए अपने अपने रिलेशनशिप्स को, मतलब अपने किसी भी विश के लिए, आप हेल्थ हो, मनी हो, स्टडीज़ हो, हर विश के लिए आप अपने क्रिस्टल को आ, जो रिलेशनशिप से रिलेटेड होगा उसको तो आप हार्ट चक्रा पे रख के विजुअलाइज करेंगे, जो बाकी सारी चीज़ों के लिए होगा उनको आप यहाँ पे रखेंगे अपने फॉरहेड पे, यहाँ पे थर्ड आई के पास, और विजुअलाइज करेंगे। उसके बाद आप अपने ब्रेसलेट्स को या अपना पेंडेंट है या जो भी है, जो भी है आपके पास स्टोन्स, क्रिस्टल्स, उसको फिर आप वापस या तो पहन लेंगे या अपने पास रखेंगे।
सो, बहुत क्लियर है, ठीक है। आज का डे नेगेटिविटी एलिमिनेशन के लिए है, सैटरडे। आप हर दिन कर सकते हैं, इट्स नॉट ओनली कि आज वीडियो देख ली तो अब कल जिसने देखी होगी तो उसको लगेगा अब सैटरडे तक वेट करना है। सैटरडे तक वेट तो करना ही है, सैटरडे को करना ही है, लेकिन जिस भी दिन देख रहे हो और घर में अगर ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा रुकावटें हैं तो उसी दिन कर लो आप, ठीक है। इसको करने के तुरंत बाद आपको काफ़ी हल्का महसूस होगा। Okay, so that's all guys, thank you so much and God bless you all.